मनिपूर की राजपाल, स्रीमती नजमा हेप्तुला जी, मनिपूर के लोगपुरिय मुखमंत्री, एन बिरेंच सींजी, केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी, जी, गजेंद्रसी सेखावत जी, जीतेंद्रसी जी, रतनलाल कटार्या जी, मनिपूर से साउसत्त, और विधान सभागे सभी जनप्रतिनिदिगण, और मनिपूर के मेरे प्यारे भाई और बहनों, अइखना मयाम्बू खुरू नजरी, आज का ये कारकम इस बात का उधारण है, कि कोरोना के इस संक्रकाल में भी, देश रुका नहीं है, देश थमा नहीं है, और देश ठका भी नहीं है, जब तक बैक्सिन नहीं आती है, जहां कोरोना के खिलाब हमें मजबूती से लड़ते रहना है, विजई होना है, वहीं विकास के कारियों को भी पूरी ताकत से आगे बढ़ाना है, इस बार तो पूर्वी और उत्तर पूर्वी भारत को एक तरह से दोहरी चुनोतियों से निपटना पड़ रहा है, नौर्थ इस्ट में फिरी साल भारी बारी से काफी नुक्षान हो रहा है, अनेक लोगों की मृत्य हुई है, अनेक लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा है, मैं सभी प्रभावित परिवारों के प्रती सम्वेदना अव्यक्त करता हूँ, इस मुश्किल गड़ी में मैं आप सब को विश्वाद दिलाता हूँ, पुरा देश आपके साथ खड़ा है, भारत सरकार कंदे से कंधा मिला करके, सभी राज्य सरकारों के साथ, जो भी आवशक्ता है, हर प्रकार के काम करने के लिए लगातार प्यास कर रही है। साथियों, मनिपूर में कोरोना संक्रमन की गती और दाइरे को नियंत्रित करने के लिए राज्य सरकार दिन राद जुटी हुई है। लोकडाउन के दोरान मनिपूर के लोगों के लिए जरूरी इंतजाम हो या फिर उनको वापस लाने के लिए विशेश प्रबन राज्य सरकार ने हर जरूरी कदम उठाए है। प्रधान मंत्री गरीब के लियान अन्य योजना के तहट मनिपूर के करीब 25 लाग परिवार और 25 लाग गरीब भाई बहनों को याने करीब करीब पांच लाग परिवार समझ लीजिए अच्छे लाग परिवार समझ लीजिए इन गरीब भाईयों भेहनों को मुप्त अनाज मिला है इसी तरह डेड़ लाग से अधिक बहनों को उज्वला योजना के तहत मुप्त गैस सिलिंडर की सुविधा दी गई है मुझे विश्वास है कि केंद्र सरकार की ये योजनाए संकट के इस समय गरीबों की इसी तरह मदद करती रहेगी साथियों आज इमफाल सहीत मनिपुर के लाख्यों साथियों के लिए विशेस तोर पर हमारी बहनों के लिए बहुत बड़ा दिन है और वो भी अब कुछ दिन के बाद जब राखी का त्योहरा आने वाला है उसके पुर्व मनिपुर की बहनों को ये बहुत बड़ी बेद्थोगात की शुरुवात हो रही है लगभक तीन हजार करोड रुपिय की लागत से पूरे होने वाले मनिपुर वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट से यहां के लोगों को पानी की दिक्कते कम होनी वाली है ग्रेटर इमफाल सईत छोटे बड़े 25 शहर और कस्बे 1700 से जादा गाउं के लिए इस प्रोजेक्ट से जो जल धारा निकलेगी यह जल धारा जीवन धारा का काम करेगी बड़ी बात ये भी है कि ये प्रोजेक्ट आज की नहीं बलकि अगले 20-22 साल तक की जरुरूंतों को ध्यान में रखते हुए डियाइन किया गया है इस प्रोजेक्ट से लाखों लोगों को घर में पीने का साब पानी तो उपलब्द होगा ही हजारों लोगों को रोजगार भी मिलेगा और आप जानते हैं जब शुद्ध पानी पीने को मिलता है तो इम्मिनिटी को बहुत मदल मिलती है रोग प्रतिरोज के लिए बहुत बड़ी ताकत मिलती है बिमारियां दूर रहती है इसलिए पानी शिरफ नल से पानी आएगा इतना विशे नहीं है निश्चित रुप से ये प्रोजेक्ट हर गर नल से जल पहुँचाने के हमारे व्यापक रख को भी बहुत अधिक गती देगा मैं इस वाटर प्रोजेक्ट के लिए मनिपूर को लोगों को और विशेश करके मनिपूर की मेरी माताओं बेहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों पिछले वर्ष जब देश में जल जीवन मिशन की शुरुवात हो रही थी तब ही मैंने कहा था कि हमें पहले की सरकारों के मुकाबले कई गुना तेजी से काम करना है जब पंदरा करोड से ज़्यादा घरों में पाइप से पानी पहुचाना हो तो एक पल के लिए भी रुकने के बारे में सोचा नहीं जा सकता यही वज़र थी कि लोकडाउन के समय में भी गाउं गाउं में पाइपलाइन बिछाने और जागरुकता बढ़ाने पंचायतों के साथ लाने का काम लगाता जारी रहा आज स्थिती ये है कि देश में करीब करीब एक लाख वाटर कनेक्शन याने घरों में पानी का कनेक्शन प्रति दीन रोज दिया जा रहा है यानि हर रोज एक लाख माताओं बहनों के जीवन से पानी की इतनी बड़ी चिंता को हम दूर कर रहे हैं एक लाख परिवार की माताओं बहनों को उनका जीवन आसान बना रहे हैं ये तेजी इसलिए भी संभव हो पा रही है क्योंकि जल जीवन मिशन एक जनांदोलन के रूप में आगे बढ़ रहा है इसमें गाउं के लोग विशेष करके गाउं की बहने गाउं के जनप्रतिनिदी ही मिल करके ताय कर रहे हैं कि कहां पाइब बिचेगी, कहां पानी का सोर्स बनेगा, कहां टैंक बनेगा, कहां कितना बजेट लगेगा, साथियों, सरकार की व्यवस्ता में इतना बड़ा डिसेंट्रलाइजेशन, इतनी बड़ी मात्रा में ग्रास रूट लेवल पर एमपावर्मेंट, आप कल पना सकते हैं, कि ये पानी कितनी बड़ी ताकत बनके आ रहा है, साथियों, Ease of Living, जीवन जीने में आसानी, ये बहतर जीवन की एक जरूरी पूर्व शर्त है, पैसा कम हो सकता है, ज्यादा हो सकता है, लेकिन Ease of Living, इस पर सबका हक है, और विशेश करके हमारे हर गरीब भाई, बहन, माता, बहने, दलीद, पिछडे, आदिवासी, उनका हक है, इसलिए बीते छे वर्षों बहे हैं, भारत में Ease of Living का भी एक बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा है, भारत अपने नागरिकों को जीवन की हर जरूरी सुविधा देने का प्रयास कर रहा है, बीते छे साल में हर स्तर पर हर क्षेत्र में वो कदम उठाये गए हैं, जो गरीब को सामाने जन को आगे बढाने के लिए प्रोसाइट कर सकी हैं, आज मनिपूर सहीत पूरा भारत खुले में सौच से मुक्त होने की गोषणा कर चुका है, आज भारत के हर गाउं तक बिजली का कनेक्शन पहुंच चुका है, करीब करीब हर परिवार बिजली से कनेक्टेड है, आज LPG गैस गरीब से गरीब के कीचन तक पहुंच चुकी है, हर गाउं को अच्छी सडक से जोडा जा रहा है, हर गरीब बेघर को रहने के लिए अच्छे घर उपलब्द कराए जा रहे हैं, एक बड़ी कमी रहती थी साप पानी की, तो उसका पूरा करने के लिए भी मिशन मोड पर जल पहुंचाने का काम चल रहा है, साथियों, बहतर जीवन का प्रोग्रेस और प्रस्परिटी का सीधा सबन कनेक्टिविटी से है, नौर्थ इसके कनेक्टिविटी यहां के लोगों की ईज अफ लीविंग के लिए तो जरूरी है ही, एक सुरक्षित और आत्मंदिर भर भारत के लख्शों पूरा करने के लिए भी बहुत जरूरी है, यह एक तरफ से म्यामार, भुटान, नेपाल और बंगला देश के साथ हमारे सामाजीक व्यापारिक दिस्तों को मजबूती देती है, वहीं भारत की एक इस पॉलिश्य को भी ससक्त करती है, हमारा यह नौर्थ इस एक प्रकार से पूर्वी एशिया के साथ हमारे प्राचीन सांस्कूर्थिक रिष्टों को और बविश के ट्रेड, ट्रावेल और टूरिजम उन रिष्टों का गेटवे हैं, इसी सोच के साथ मनिपूर सहीत पूरे नौर्थ इश में कनेक्टिविटी से जुड़े इंफास्रेक्टर पर निरंतर बल दिया जा रहा है, रोड़वेज, हाइवेज, एरवेज, बोर्टरवेज और आइवेज, इसके साथ-जाथ, गैस्गूरीड, गैस्पाइपलाईन का भी आधुनिक इंफास्रक्टर, अप्टिकल फाइबर का नेट्वर्क का इंफास्रक्टर, पावर ग्रीड की ववस्था, ऐसे कनेक, ऐसे कनेक काम, नौर्थ इसमें एक प्रकार से इंफास्रेक्टर का जाल भी शाय जा रहा है। इसके तहत करीब तीन हजार किलो मिटर सडकें तैयार भी हो चुकी हैं और करीब साथ हजार किलो मिटर के प्रोजेक्ट्स पर काम तेजी से चल रहा है। साथियों, रेल कनेक्टिविटी के ख्षित्र में तो नौर्थ इसमें बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिल रहा है। एक तरफ नए-ने स्टेशनों पर रेल पहुंच रही हैं। वहीं दूसरी तरफ नौर्थ इसके रेल नेट्वर्क को ब्रोडगेज में बड़ला जा रहा है। आप सभी तो ये बड़लाव अनुभव भी कर रहे हैं। लगबद 14,000 करोड रुपे की लागत से बन रही जीरी बाम इंफाल रेल लाइन के तौयार होने पर मन्यूपुर में बहुत बड़ा बड़लाव आने वाला है। इसी तरव नौर्थ इसके हर राजगी राजधानियों को आने वाले दो वर्षों में एक बहतरीन रेल नेट्वर्ट से जोडने का काम तेजी से चल रहा है। साथियों, रोड और रेलिवे के अलावा नौर्थ इसकी एर कनेक्टिविटी भी उतनी ही मरत्वपूर है। साथियों, नौर्थ इसके लिए एक और बड़ा काम हो रहा है। इनलेंड वाटर वेज, इनलेंड वाटर वेज के खेतर में एक बहुत बड़ा रिवोलिशन में देख रहा हूं। यहां अब बिश से जादा नेशनल वाटर वेज उस पर काम चल रहा है। भविश में यहां की कनेक्टिविटी सिर्फ सिली गुडी कोरिडोर तक सिमित नहीं रहेगी। अब समंदर और नदियों के नेटवर्क के जरिये एक सीमलेस कनेक्टिविटी पर काम शुरू हो चुका है। कनेक्टिविटी बढ़ने का बहुत बड़ा लाब हमारे उद्दमियों, हमारे किसानों को मिल रहा है। इससे नौर्थ इसके लिए होने वाले ट्रांस्पोर्टेशन में समय की बचत हो रही है। दूसरा लाब, ये भी हुआ है कि नौर्थ इसके गावों को, किसानों को, दूद, सबजी और मिलरस जैसे दूसरे प्रोडक्ष को, देश और विदेश के बड़े बाजारों तक सीधी पहुँच मिली है। सांथियों, नौर्थ इस भारत की नेचरल और कल्चरल डाइवर्सिटी का, कल्चरल स्ट्रेंद का, एक बहुत बड़ा पतीख है। भारत की आन बान शान है, ऐसे में जब आधुनिक इंफसेकर का निर्बान होता है, तो टूरिजम को भी बहुत बल मिलता है। मनिपूर सहीत, नौर्थ इसका टूरिजम पोटेंशल अभी भी अन एक्स्प्लोड है। अब तो मैं देखता हूँ कि सोचल मेडिया और वीडियो स्ट्रिमिंग के मातिवों से देश और विदेश तक नौर्थ इसकी ये तश्वीर के पोटेंशल घर घर पहुंचने के संभावना बन गई है। और आसानी से पहुंच सकता है। नौर्थ इसके अंच्छुए स्थानों के वीडियो लोकों को अच्रत कर रहे हैं, लोकों के मन में होता है, यह हमारे देश में हैं, ऐसा लोकों के मन में लगता है। नौर्थ इस अपनी इस ताकत का पूरा लाब उठाए, यहां के युवाओं को रोजगार के अउसर मिले, इसी दिशा में सरकार के अनेक काम आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, नौर्थ इस में देश के विकास का ग्रोथ इंजिन बनने की ख्षमता है। दिनों दिन मेरा ये विश्वास इसलिए घहरा हो रहा है, क्योंकि अब पूरे नौर्थ इस में शांती की स्थापना हो रही है। जहां से पहले सिर्फ नेगेटिव खपरे ही आयती थी, वहाँ अब पीस, प्रोग्रेस और प्रस्परिटी का मंत्र गुझ रहा है। एक तरफ दहां मनिपूर में ब्लॉकेड इतिहास का हिस्सा बन चुका है। और अभी हमारे मुख्यमंत्री जी कह रहे थे, मैं भी मेरी तरफ से नौर्थ इसके नागरिकों का, विशेशकर के मनिपूर के नागरिकों का, रुदे से अभिनंदन करता हूं, कि आपने हमें साथ दिया, मेरे शब्दों को ताकत दी, और आज ब्लॉकेड बीते हुए कल की बात बन गई, वहीं असम में दसकों से चला रहा, हिंसा का दौर थम गया है। त्रिपूरा और मिजोरेम में भी युवाओं ने हिंसा के रास्ते को त्याग किया है। अब ब्रूर, यांग, सरनार्ती एक बहतर जीवन की और बढ़ रहे हैं। साथियों, बहतर इंफासक्चर, कनेक्टिविटी और शांती। जब ये तीनों चीजे बढ़ती हैं, तो इंडुस्ट्री के लिए, इन्वेस्ट्मेंट के लिए, संभावना ये अनेक गुना बढ़ जाती है। नौर्थ इस के पास तो औरगनिक प्रोडक्स और बंबू दो ऐसे माध्यम है, जो आत्म निर्भर भारत अभ्यान को ताकत देने का सामर्त रखते हैं। और मैं आज जब यहां आप से बात कर रहा हूं तो मैं नौर्थ इस के किसान भाई बहनों से विशेस बात करना चाहता हूं। मैं लगातार कहता आया हूं कि नौर्थ इस औरगनिक कैपिटल देश का बन सकता है। आज मैं एक और बात कहना चाहता हूं। मदद मिल सकती हैं। आज पामोलीन ते पामोलीन ओल उइल उसका हिंदुस्तान में एश्यर्ण मार्केट है। अगर North इसका किसान और एक रगनिक खेती करता हो और उसमें भी पामोलीन की हखेती करे। आप कल्पना कर सकते हैं, आप हिंदुस्तान की कितनी बड़ी सेवा करेंगे, हमारे अर्थतंद्र को कैसी नई गति देंगे, मैं यहां की सभी राज्य सरकारों से भी आगरख करूँगा, कि वे अपने अपने राज्य में पामोलीन मिशन की रचना करें, किसानों को सिक्षित करें, प्रेडित करें, और भविश में इसमें किसानों को हमें कोई मदद करने की ज़ुरत होगी, उस पर भी बैठ करके कोई योजना बना सकते हैं, कुछ सोच सकते हैं हम, और इसलिए मैं आज जब नौर्धिस्ट के भाईयों बहनों से और खास करके मनिपूर के भाईयों बहनों से करता हूँ, नौर्धिस्ट के मेरे पारे भाईयों बहनों तो हमेशा ही लोकल के लिए भोकल रहे हैं, और सिर्फ भोकल हैसा नहीं, नौर्धिस्ट के एक विश्यस्ता है, उनको ल लोकल के लिए गर्व होता है, मुझे आध है, जब मैं इस प्रकार का स्कार्प लगाता हूँ, तो उस प्रदेश के लोग गवरों से इसको रखनाइज करते हैं, अपनी चीजों का इतना गर्व होना, यह बहुत बड़ी बात है, और इसलिए नौर्द इसको यह समझाना कि ल लोकल के लिए वोकल बनो, साइज मुझे लगता है, कि मुझे नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप तो उससे भी चार कदम आगे हैं, आप तो लोकल के प्रती बहुत ही गवरों करने वाले लोग हो, आप अभिमान फिल करते हूँ, हाँ यह हमारा है, और यही तो ताकत होती है और जो प्रोड़क्स नौर्धीस में होते थे, उनमें से अधीक आउंस, बैल्यू एडिशन, प्रमोर्शन और मार्केट एकसेस से कभी-कभी बंचीत रह जाते हैं, लोगों को पता भी नहीं था, अब आत्म निरभर भारत अभ्यान के तहत, लोकल प्रोड़क्स में बैल् रहे हैं, इन क्लस्टर्स में एग्रो स्टार्ट अप्स और दूसरी इंडस्ट्री को हर सुविधाई दी जाएगी, ऐसे में नौर्धीस के और्गनिक प्रोड़क्स को देश और विदेश के मार्केट्स तक पहुंचाने के लिए हर जरूरी सुविधा नजदिक्षी ही मिल मिलने वाली है, साथियो, नौर्धीस का सामर्थ भारत के बाम्बू इंपोर्ट को लोटकल प्रोड़क्शन से रिप्लेस करने का सामर्थ रखता है, देश में अगर्बत्ती की इतनी बड़ी डिमान है, लेकिन इसके लिए भी हम करोड़ों रुप्यों का बाम्बू इंप परवे के राज्यों को ही मिलेगा, साथियो, नौर्ध इसमें बैम्बू इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए, पहले ही एक बैम्बू इंडस्ट्रियल पार्क को स्विकृति दी जा चुकी है, इतना ही नहीं, नुमामिलगड, नुमालीगड में बैम्बू के बायो फ्यूल बनाने की फैक्टरी भी बनाई जा रही है, नेशनल बैम्बू मिशन के तहत, बैम्बू, किशानों, हैंडिकाप से जुड़े आर्टिस्ट और दूसरी सुविधाओं के लिए, सैंक्रो करोड रुप्य का निवैश किया जा रहा है, इससे नौर्ध इसके युवा लाब जो राज्ये जादा सक्रिये होगा वो उठाएगा, मनिपूर के सामने असिमीत अवसर है, और मुझे पक्का विश्वास है कि मनिपूर मौका जाने नहीं देगा, यहां के किसानों, यहां के युवा, उद्यमों को, इसका बहुत बना लाब होने वाला है, हमारा प्रयास यही है कि मनिपूर के युवाओं को रोजगार के अवसर स्थानियस तर पर ही उपलब्द हो, हेल्थ, एजुकेशन, स्किल डेवलप्मेंट, स्टार्ट अप्स और दूसरी अन्य ट्रेनिंग के लिए अब यहीं पर अनेक संस्थान बन रहे हैं, स्पोर्ट्स उनिवर्सिटी और वर्ल क्लास स्टेडियम बनने से मनिपूर देश के स्पोर्ट्स टैलेंट को निखार लिए के लिए एक बड़ा हब बनता जा रहा है, यहीं नहीं देश के दूसरे हिस्सों में भी मनिपूर सहीत नौर्थिश के सभी वाओं को आज होस्टेल समेथ बहतर सुविधाय उपलब्द कराई जा रही है, विकांस और विश्वास के इस रास्ते को हमें और मजबुत करते रहना है, एक बार फिर आप सभी को इस नए बॉटर प्रोजेश के लिए अनेक अनेक शुप कामनाएं, विशेश करके हमारी माताय बहनों के आशिरवाद, हमें वो शक्ति दे, ताकि गर-गर जल पोहुँचाने के हमारे सपने में, कहीं कोई रुकावट ना आये, समय सीमा के पहले हम काम कर पाएं, ऐसे माताय बहने हमें आशिरवाद दे, हमें काम करना है, हमें काम करने के लिए आशिरवाद दीजिए, आपके आशिरवाद बहुत बड़ी ताकत होती है, और रक्षा मंदन का परव सामने हैं, तो मैं आगरह से आपके आशिरवाद के अमकामना करता रहता हूँ, आप सभी अपना ध्यान रखिए, स्वच्छता को लेकर तो वैसे भी नौर्द इस्ट हमें इसांसे बहुत गंबीर रहा है, सतर्क रहा है, देश के लिए एक मोडेल के रुप काम कर रहा है, लेकिन आज जब हम करोना से लड़ाई लड़ रहे हैं, तब दोगज की दुरी, चहरे पर मास और हैंड सेनिटाइजेशन, उसी प्रकार से कहीं बहार ठूकना नहीं, गंदगी करना नहीं, इन सारी बावरतों का ध्यान रखना है, आज करोना से लड़ाई लड़ने के लिए सबसे ताकतवर हथियार यही है, यही हमें करोना से लड़ाई में मदद करते रहेंगे, मैं फिर एक बार आप सब के बीच आने का मोका मिला, एक बहुत सपन लेकर के इस योजना को शुरुवात कर रहे हैं, मनिपूर देश को दिशा दिखाएगा, इस पूरे विश्वास के साथ आपको बहुत बहुत शुप कामना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद,